पिछले कुछ दिनों से जारी बारिश के कारण तहसील के सभी छोटे बड़े तालाब लबालब होकर ओवरफ्लो की स्थिति में है। ऐसे में कल दिन भर व रात में हुई झमाझम बारिश के कारण पहले से ही भरकर बह रहे नदी नालों में अचानक उफान आने से कोलार नदी का अचानक जलस्तर बढ़ने लगा। रात करीब 12 बजे से किल्लापुरा शिव मंदिर परिसर, भोईपुरा, आम्बेडकर वार्ड, यशवंत बाबा नगर सहित अनेक निचली बस्तियों में जल जमाव शुरू होने लगा। वहीं नगर प्रशासन भी हरकत में आकर नागरिकों को सुरक्षित स्थान पर जाने और पहुंचाने की व्यवस्था करने में जुट गया। देर रात अचानक कोलार नदी का जलस्तर बढ़ने से तथा विद्युत आपूर्ति करने वाले डीपी और ट्रांसफार्मर पानी में डूबने से विद्युत आपूर्ति पूरी तरह बंद करनी पड़ी, जिससे नागरिकों को अपने घरों से सामान निकालने में काफी दिक्कतों का सामना करना पड़ा। एक अनुमान के तौर पर निचली बस्तियों के करीबन 100 से ज्यादा घरों में बाढ़ का पानी घुसने से तथा अनेक घरों की दीवारें तक ढह जाने से काफी नुकसान हुआ। शहर के सुभाष प्राथमिक शाला, पलिया शाला, अभ्यंकर शाला आदि स्थानों पर लगभग 50 परिवारों के सैकड़ों नागरिकों को सुरक्षित रखा तो वहीं इस आकस्मिक बाढ़ में मधुकर मेश्राम, कल्पना गजबिये, रवि पारसे, लता फाले, पार्वती सहारे, शोभा भगत, रेणुका पाटिल, गंगाधर गुजर आदियों के मकानों में बाढ़ का पानी घुसने से बड़ा नुकसान होने की खबर है। अचानक आई इस नैसर्गिक आपदा पर नियंत्रण हेतु उप विभागीय अधिकारी अतुल मेहत्रे के मार्गदर्शन में नायब तहसीलदार गजानन जवादे, मंडल अधिकारी सुधाकर राठौड़, पटवारी गणेश मोरे, नगर परिषद कर्मचारी पंकज छेनिया, सचिन पडलवार, पुरुषोत्तम पांडे, समाज सेवी अमित झोड़ापे, विजय लाल, राजू बसवार आदि बाढ़ पीड़ितों सहित निचली बस्तियों में सर्वेक्षण कार्य जारी है। INBCN NEWS के लिए सावनेर से किशोर ढूंढेले की रिपोर्ट।